साथियों, कुदरत ने हमें इतनी प्यारी प्यारी बढ़िया बढ़िया चीज़ें आहार में खाने के लिए दी हैं, जिसकी तुलना नहीं की जा सकती। इतने अच्छे अच्छे फल दिए हैं, इतने अच्छी अच्छी सब्जियाँ दी हैं, फिर भी स्वास्थ्य को लेकर लोग परेशान हैं, चिंतित हैं। क्यों? क्योंकि इन कुदरती आहार से, कुदरती चीज़ों से नहीं जुड़े हैं। किसी ने सच ही कहा है कि हम जीवित आहार को रसोई घर में मुर्दा करके खाते हैं। कितना अच्छा अच्छा इसके अंदर अंकुरित के अंदर कितने अलग तरह से स्वाद को बनाया जा सकता है। कितने तरह के अंकुरित हैं, अनाज हैं, ये इनको क्या करते हैं, इनको पीस के, इनको दल के, इनको इनके छिलके उतार के, इनको उबाल के इसको डेड कर देते हैं, मार देते हैं, मृत कर देते हैं। तो वो एक भी, वो भी शाकाहार का एक जीवन है कि भाई हम ठीक है इनको रसोई में इस तरह से आहार के रूप में लेते हैं, दालों के रूप में लेते हैं, अन्न के रूप में लेते हैं। लेकिन कितना उत्तम होगा कि यदि हम इसको बीच-बीच में कभी-कभी अंकुरित के रूप में भी लें। विकृत आहार शरीर की विकृत, शरीर में विकृति लाता है, दोष लाता है, बीमारियां लाता है। और जो प्राकृतिक आहार है वो हमें स्वास्थ्यवर्धक है, हमारे स्वास्थ्य के लिए उत्तम है, बहुत लाभकारी है। पत्तेदार सब्जियां दी हैं कुदरत ने। इन पत्तेदार सब्जियों के सेवन करने से हमारे शरीर में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स जो जिनकी कमी पड़ जाती है, मिनरल्स और विटामिन्स फांकते रहते हैं कि मिनरल डेफिशिएंसी होगी, विटामिन डी डेफिशिएंसी होगी, ये हो गया वो हो गया। तो ये सब कितनी अच्छी चीज़ें हैं, कैल्शियम का है, आयरन से भरपूर सब चीज़ें हैं हमारे पास। लेकिन इनको जितना भी इनको डेड करके खाएंगे उतना ही ये हमारे लिए गुणकारी, इनके गुणों की मात्रा इनमें कम हो जाती है। चाहे इनको जूस के रूप में लें, चाहे इनको सलाद के रूप में लें, चाहे फलों को अलग विभिन्न प्रकार के स्वाद, जो अलग स्वाद के फल हैं, किसी प्रकार से इनको हम सेवन करें, जूस के रूप में इनको काट के इनको लें, इनको किसी भी प्रकार से इनको लें, तो कितना लाभकारी है। नारियल पानी अद्भुत है अपने आप में। नारियल पानी, संतरे का रस हुआ, सेब हुआ और अमरूद हुआ, केला हुआ, कितने अनन्य इनके स्वाद है, विभिन्न स्वाद है। लेकिन इन स्वादों को छोड़ के हम अपने स्वास्थ्य को ख़राब कर रहे हैं। सीधा सा एक फार्मूला है कि 12 बजे तक हम अपने शरीर में, अपने मुख में केवल फल लें, सलाद लें, या यदि किसी का फल और सलाद से तृप्ति नहीं होती है तो अंकुरित है। तो इसको अंकुरित को, फल को, सलाद को, इसको लेने से 12 बजे तक का आहार लेने से हमारे शरीर के अंदर डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस फास्ट होगा, हमारे बॉडी से टॉक्सिन्स बाहर निकलेंगे और हमारे बॉडी में जो डेफिशिएंसीज मैं आपसे अभी बात कर रहा था कि जो कमियां हो जाती हैं, डेफिशिएंसी डिसऑर्डर्स हो जाते हैं, वो उचित मात्रा में काम करेंगे। फाइबर्स जाएंगे पेट में, फलों के माध्यम से, सलाद के माध्यम से पेट में फाइबर्स जाएँगे, अंकुरित के माध्यम से फाइबर्स जाएँगे तो इतना अपने आप में लाभकारी होगा, आंतों के लिए लाभकारी है, दांतों के लिए लाभकारी है, शरीर के लिए अन्य लिए लाभकारी है। इस समस्त खाने को छोड़ के यदि हम गलत दूषित आहार खाते हैं तो ये हमारे लिए उचित नहीं है, स्वास्थ्य के लिए उचित नहीं है। तो साथियों, कोशिश करें अपने आहार को विकृत आहार ना लें। विकृत रसोई का जो बना हुआ आहार है, जितना इसको हम, जितना भी इसको हम पीसते हैं, कूटते हैं, उबालते हैं, जितना भी इसको तलते हैं, भूनते हैं, बनाते हैं, छोंकते हैं, उतनी ही इसकी जो फ़ूड, जो इसकी जो इंग्रेडिएंट्स, जो इनकी जो वैल्यू है, वो धीरे धीरे कम होती है, ह्रास होती है, उल्टा हानिकारक हो जाती है। तो कोशिश करें फल को, सलाद को, अंकुरित को अधिक से अधिक मात्रा में हम कच्चे रूप में खाएँ, सूप, जूस के रूप में खाएँ, या उसको रस के रूप में लें, या उसको कच्चा भी खा सकते हैं। धन्यवाद।